तो गाइस आज बात करूंगा Tecno Spark 10 5G mobile phone का top features and tips and tricks के बारे में। यहाँ पे मैं वही फीचर्स के बारे में बात करूंगा जो आपको बाय डिफॉल्ट इस मोबाइल फ़ोन में ऑन नहीं मिलता। आपको मैनुअली जाकर सेटिंग में उसको ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो फीचर्स को आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एंड जिससे आप इस मोबाइल फ़ोन को यूज़ करके एक्चुअल मज़ा ले पाएंगे। ओके, सो मेरा नाम नजमुल, आप सबका हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो friend Tecno Spark 10 5G mobile phone में बाय डिफॉल्ट आपको बॉक्स के साथ यहाँ पे HiOS 12.6 with android 13 देखने को मिल जाता है। एंड अभी इस मोबाइल फ़ोन में मैंने जो भी फीचर्स आप लोगों को दिखाऊंगा वो सारा फीचर्स को अभी टेक्नो का जितना भी मोबाइल फ़ोन है सब में आप यूज़ में ले पाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड आप अपना मोबाइल फ़ोन में जब भी ऐसे ही होम स्क्रीन के ऊपर स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे एंड में एक पैनल यहाँ पे ओपन हो जाता है जहाँ पे तरह तरह का न्यूज़ यहाँ पे शो होता है। एंड ये न्यूज़ आपको ज़्यादा हेल्पफुल ना लगे तो ये पैनल को आप ऑफ भी कर पाएंगे, ठीक है। जो पैनल इसको आप ऑफ कर पाएंगे एंड इससे आपका क्या है कि इंटरनेट भी ख़त्म होता है, क्योंकि यहाँ पे न्यूज़ आता है तो डेफिनेटली इंटरनेट यूज़ करके ही न्यूज़ आता है, तो इससे आपका डेटा भी खत्म होता है। ओके, इसको ऑफ करने के लिए आपको सिंपल सा होम स्क्रीन के ऊपर पिंच कीजिए, होम स्क्रीन सेटिंग पे जो डेस्कटॉप सेटिंग के जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड अदर्स पे टैप कीजिए। यहाँ पे एक ऑप्शन है जीरो स्क्रीन, इसको आप ऑफ कर दीजिए, बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है। ऑफ करने के बाद आप बैक आ जाइए। अभी यहाँ पे स्वाइप करेंगे तो वो जो स्क्रीन था वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप वो एक्स्ट्रा जो स्क्रीन है उसको आप ऑफ कर पाएंगे, उसको जीरो स्क्रीन बोलता है। एंड यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे बटन देखने को मिल जाता है। तो आप चाहते हैं कि इस बटन को हटा के यहाँ पे गेस्चर मोड लेके आने के लिए या गेस्चर को हटा के बटन लेके आने के लिए, इसको ऑन करने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे सेटिंग पे जाना है, स्क्रॉल करके यहाँ पे सिस्टम का जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड सिस्टम नेविगेशन का जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए। यहाँ पे आपको gesture navigation and three button navigation दोनों देखने को मिल जाता है। आप जो चाहे यहाँ पे गेस्चर मोड करेंगे तो ये सब कुछ आपका एज ए स्क्रीन के हिसाब से काम होता रहेगा। स्क्रीन में ही आप इधर उधर करके इसको पूरा यूज़ कर पाएंगे। ओके एंड फ्रेंड यहाँ पे नोटिफिकेशन बैंड डाउन करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन में डार्क थीम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप अपना मोबाइल फ़ोन में डार्क थीम को ऑन करके रखिए, जिससे क्या होगा कि आपका बैटरी कंजप्शन बहुत हद तक कम हो जाता है। तो हमेशा आप अपना मोबाइल फ़ोन में डार्क थीम को ऑन करके रखिए, तो इससे क्या होगा सब कुछ आपका एकदम डार्क डार्क हो जाएगा एंड इससे आपका मोबाइल फ़ोन का जो बैटरी कंजप्शन है वो कम होगा, क्योंकि ऐसे में आपका फाइव जी होता है तो मोबाइल फ़ोन में बैटरी कंजप्शन ऑलरेडी बढ़ जाता है, ठीक है। एंड इसके साथ यहाँ पे और एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आई केयर का, आप इसको भी ऑन करके रखिए एंड इसको ऑन करने के बाद इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस कीजिए एंड यहाँ पे जो कस्टम शेड्यूल का ऑप्शन है यहाँ पे चला जाइए। यहाँ पे जाकर इसको कस्टम शेड्यूल करके रखिए, ऐसा नहीं कि हमेशा ऑन करके रखने का जरूरत है, सिर्फ कस्टम शेड्यूल पे टैप कीजिए एंड यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो टाइम सिलेक्ट रहता है यही एकदम ठीक ठाक परफेक्ट टाइम सिलेक्ट रहता है। रात को 10 बजे से सुबह 6 बजे तक आपका ये आई प्रोटेक्शन मोड ऑन रहता है।
आई प्रोटेक्शन मोड ऑन रहने से सुविधा यही होगा कि आप जब रात को अपना मोबाइल फ़ोन को यूज़ करेंगे तो उस टाइम में आपका इसमें जो ब्लूज लाइट है वो ओमिट हो जाएगा एंड उसके बाद यहाँ पे एक येलोज लाइट आ जाएगा जो आपको रात में नींद आने में हेल्प करेगा। तो आप देर रात तक अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हो तो आपको नींद आने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, तो वो प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। एंड यहाँ पे मैंने ऑलरेडी शेड्यूल कर दिया तो ऑटोमेटिक 10 बजे के बाद ये आई केयर का बाद आई प्रोटेक्शन का जो फीचर्स है ऑन हो जाएगा एंड 6 बजे के बाद ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। तो दिन भर आप अपना मोबाइल फ़ोन को यूज़ कीजिए एंड रात को जब आप यूज़ करेंगे तो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा एंड आपको नींद आने में हेल्प करेगा, ठीक है। एंड फिर इस मोबाइल फ़ोन में एक फ्लैश लाइट के अंदर आपको एक कमाल का फीचर्स देखने को मिलता है। नॉर्मली आप फ्लैश लाइट को ऑन करते हो तो यहाँ पे सिर्फ बैक का जो फ्लैश लाइट है यही ऑन देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो नीचे फ्लैश लाइट लिखा हुआ है इसके ऊपर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा जहाँ पे आप back flash light, front flash light, 360 flash light तीनों को अपने हिसाब से ऑन कर पाएंगे। फ्रंट फ्लैश लाइट ऑन करने से फ्रंट फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगा एंड यहाँ पे 360 फ्लैश लाइट ऑन करने से front and back at a time दोनों फ्लैश लाइट यहाँ पे ऑन रहेगा। तो ये भी एक बढ़िया फीचर्स है, तो अपना हिसाब से इसको आप यहाँ पे यूज़ में ले सकते हैं एंड इसके ऊपर टैप करेंगे तो दोनों एक साथ ऑफ हो जाएगा। तो एक बढ़िया फीचर्स है फ्लैश लाइट के ऊपर जो मुझे इन्फिनिक्स मोबाइल फ़ोन में देखने को मिला था एंड अभी टेक्नो मोबाइल फ़ोन में भी एक फीचर्स देखने को मिल रहा है। एंड एक्चुअल में टेक्नो एंड इन्फिनिक्स दोनों मोबाइल फ़ोन में आपको सेम फीचर्स ही देखने को मिल जाता है। ओके एंड फिर आप इस मोबाइल फ़ोन में आप साइड से ऐसे हल्का स्वाइप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ पे एक पैनल ओपन हो जाता है। दोनों साइड से हल्का सा स्वाइप करके होल्ड करके रखेंगे तो एक पैनल यहाँ पे ओपन होता है एंड यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो एक पे as a hide side bar के हिसाब से काम करता है, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारा एप्लीकेशन का शॉर्टकट देखने को मिल जाता है, बहुत सारा टूल यहाँ पे आप यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पे स्कैनर के ऊपर टैप करके किसी भी क्यूआर कोड को आप यहाँ पे स्कैन कर पाएंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पे ये सारा फीचर्स का मजा ले पाएंगे। एंड ये साइड में जितना भी एप्लीकेशन है ये सारा एप्लीकेशन को आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो छोटा विंडो में यहाँ पे ओपन हो जाएगा एंड इसको आप अपना हिसाब से किसी भी जगह रख के बाकी आप अपना बैकग्राउंड में सारा काम कर पाएंगे एंड यहाँ पे वो एप्लीकेशन को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। एंड फ्रेंड इस मोबाइल फ़ोन में आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट में ये ऑटो सिलेक्ट रहता है, तो उसको चेंज करके 90 हर्ट्ज करने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे सेटिंग पे आना है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे टैप कीजिए एंड नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट का। इसके ऊपर टैप करके ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो रहता है, इसको 90 हर्ट्ज में सिलेक्ट करके रखिए, जिससे क्या हो कि आपका जो स्क्रॉलिंग एक्सपीरियंस है वो बहुत हद तक बढ़ जाएगा। ये ऑटो स्विच नहीं होगा, हमेशा आपको 90 हर्ट्ज में ही सारा चीज़ का स्क्रॉलिंग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड इस मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल ऑन करने के बाद नोटिफिकेशन पैनल को और भी बड़ा करेंगे तो यहाँ पे और भी बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लाइक यहाँ पे नियर बाई शेयर का जो फीचर्स है उसका भी आप यूज़ कर पाएंगे, जिसके थ्रू अपना मोबाइल फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है, मीडिया, ऑडियो, वीडियो, जो भी फाइल है वो सबको आप दूसरे मोबाइल फ़ोन पे सेंड कर पाएंगे एंड दूसरे मोबाइल फ़ोन से अपना मोबाइल फ़ोन में रिसीव भी कर पाएंगे। तो इसके ऊपर मैंने एक अलग सा वीडियो बना के रखा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर एक बार वो वीडियो देख लीजिए। उसके बाद आपको नियर बाई शेयर का जो फंडा है वो पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे वन हैंड मोड का भी एक शॉर्टकट देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन पैनल के अंदर ही, जहाँ से आप अपना मोबाइल फ़ोन को वन हैंड मोड में भी यूज़ कर पाएंगे। डायरेक्ट नोटिफिकेशन पैनल ऑन करके यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है एंड इसके ऊपर फिर से टैप करेंगे तो फुल स्क्रीन भी हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड आप अपना मोबाइल फ़ोन को कहीं पे भी चार्ज में लगा के छोड़ दे एंड वहाँ पे कोई भी आपका मोबाइल फ़ोन को चार्ज से हटाए तो यहाँ पे एक साउंड सुनने को मिलेगा, जिससे आप अलर्ट हो जाएंगे कि आपका मोबाइल फ़ोन कोई भी चार्ज से इसको डिस्कनेक्ट किया। तो उस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको सिंपल से नोटिफिकेशन पैनल को डाउन करना है एंड इसको ओपन करने के बाद नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है थीफ अलर्ट करके। आप इसको ऑन करके रखेंगे एंड अपना मोबाइल फ़ोन को चार्ज में लगा के आप छोड़ देंगे एंड कोई भी आपका मोबाइल फ़ोन को चार्ज से हटाएगा तो यहाँ पे साउंड सुनने को मिलेगा, ठीक है। तो एक इमरजेंसी प्रोटेक्शन फीचर्स है जो आपको इस मोबाइल फ़ोन में देखने को मिलता है। एंड आप नोटिफिकेशन पैनल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप एक्टिविटी का। इसके ऊपर टैप करके आप देख सकते हैं कौन सा एप्लीकेशन आपका बैकग्राउंड में रनिंग कंडीशन में है एंड उसको स्टॉप करने के लिए आप यहाँ से डायरेक्ट स्टॉप में टैप करेंगे तो इंस्टेंट वो एप्लीकेशन यहाँ से स्टॉप हो जाएगा एंड वो बैकग्राउंड में रनिंग कंडीशन में नहीं रहेगा। तो फ्रीक्वेंटली अपना मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल ओपन करके चेक कीजिए कि कौन सा एप्लीकेशन आपका बैकग्राउंड में एक्टिव है एंड वो एक्टिव रहे तो उसको यहाँ पे स्टॉप कर दीजिए, जिससे आपका बैटरी कंजप्शन भी कम होगा एंड ये एक सिक्योरिटी फीचर्स है जो आपको देखने में हेल्प करेगा कि कौन सा एप्लीकेशन बैकग्राउंड में आपका बिना परमिशन रनिंग कंडीशन में है। ओके, तो इस मोबाइल फ़ोन में एक फीचर्स देखने को मिलता है जिसके थ्रू आप एक छोटा स्क्रीन में अपना मोबाइल फ़ोन को ऑपरेट कर पाएंगे एंड साइड में ऊपर नीचे में जो ट्रांसपेरेंसी है इसको भी आप लाइट एंड डार्क दोनों कर पाएंगे, जिसके बाद आप सिर्फ एक छोटा स्क्रीन पे ही अपना मोबाइल फ़ोन को पूरा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आकर आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ पे ऑन करके उसमें देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे आप कर पाएंगे। तो इसको करने के लिए आपको सिंपल सा नोटिफिकेशन पैनल डाउन करना है एंड यहाँ पे फुल नोटिफिकेशन पैनल ओपन करने के बाद नीचे यहाँ पे पिक प्रूफ करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको आप ऑन करने के बाद स्क्रीन ऑटोमेटिकली छोटा हो जाएगा एंड ये छोटा स्क्रीन को आप और भी छोटा कर पाएंगे, एकदम छोटा कर पाएंगे, इससे भी बड़ा भी कर पाएंगे। तो अपने हिसाब से इसको छोटा बड़ा कर पाएंगे। जो ट्रांसपेरेंसी है इसको आप लाइट डार्क कर पाएंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से इस फीचर्स को यूज़ में ले सकते हैं। कभी भी आप बाहर में कहीं पे भी ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पे आप अपना सीक्रेट काम को बड़ा स्क्रीन में करके सबको दिखाने का ज़रूरत नहीं है, ये छोटा स्क्रीन में अपने हिसाब से अपना काम को यहाँ पे कर पाएंगे। ओके, एंड ये काम होने के बाद आप फिर से यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल पूरा डाउन कीजिए एंड यहाँ पे आकर पिक प्रूफ का जो ऑप्शन है इसको आप ऑफ कर देंगे तो फिर से आपका स्क्रीन एकदम फुल स्क्रीन हो जाएगा। तो ये सारा फीचर आपका प्राइवेसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो हेल्प हो रहा है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो आगे बढ़ते हैं, तो दूसरा मोबाइल फ़ोन जैसे आप इस मोबाइल फ़ोन में भी अपना एप्लीकेशन को लॉक एंड हाइड दोनों कर पाएंगे। तो अपना एप्लीकेशन को लॉक करने के लिए आपको सिंपल से अपना मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पे जाना है, नीचे यहाँ पे जो सिक्योरिटी का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे ऐप लॉक का एक फीचर्स देखने को मिलता है।
इसके ऊपर टैप करके आप पहली बार करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना पैटर्न को पहले सेट करना पड़ेगा, जिस पैटर्न को एज ए पासवर्ड यूज़ करना है। आप इसको क्लाउड के साथ लिंक करना चाहते हो तो इसको लिंक कीजिए, नहीं तो आप इसको स्किप में टैप कीजिए। उसके बाद आपके सामने पैनल यहाँ पे ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे जितना भी एप्लीकेशन है ये सारा एप्लीकेशन को आप लॉक कर पाएंगे। लाइक यहाँ पे ए आई गैलरी का जो ऑप्शन है इसको मैं लॉक कर देता हूँ एंड बैक आने के बाद यहाँ पे ए आई गैलरी को हम ओपन करना चाहेंगे तो ओपन नहीं कर पाएंगे। पहले यहाँ पे मुझे पासवर्ड देना पड़ेगा जो मैंने वहाँ पे पैटर्न सेट करके रखा था, उसके बाद ही मैं यहाँ पे इसको ओपन कर पाऊंगा, ठीक है। एंड बाद में आप इस एप्लीकेशन को अनलॉक करने के लिए फिर से सिंपल से आपको यहाँ पे सेटिंग पे आना है, सिक्योरिटी पे टैप करना है एंड यहाँ पे लॉक पे टैप करके यहाँ पे जिस एप्लीकेशन को आपने लॉक करके रखा उसको यहाँ पे अनलॉक कर दीजिए एंड फिर से आपका वो एप्लीकेशन यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा एंड डायरेक्ट आप उस एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। ओके एंड इस तरह से आप अपना मोबाइल फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है इसको आप हाइड भी कर पाएंगे। तो हाइड करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के ऊपर पिंच करना है, डेस्कटॉप सेटिंग पे जाना है एंड नीचे यहाँ पे हाइड ऐप्स का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर टैप करके फर्स्ट टाइम करेंगे तो यहाँ पे स्टार्ट पे टैप करके यहाँ पे आपको अपना पिन पासवर्ड जो भी सेट करना है वो सेट कर दीजिए। एंड इसको भी आप क्लाउड के साथ लिंक करना चाहते हो तो लिंक पे टैप कर सकते हैं, या इसको नहीं करना चाहते हो तो सिंपल से स्किप पे टैप करेंगे तो ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से आप अपना मोबाइल फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है सब कुछ यहाँ पे हाइड कर पाएंगे। सिर्फ एप्लीकेशन नहीं, एप्लीकेशन के साथ साथ पिक्चर, वीडियो, रिकॉर्डिंग, डॉक्यूमेंट जो भी आप चाहते हो यहाँ से आप हाइड कर पाएंगे। जिसको आप हाइड करना चाहते हो, लाइक मैं यहाँ पे एप्लीकेशन हाइड करना चाहता हूँ तो यहाँ पे एप्लीकेशन के ऊपर टैप कीजिए। प्लस आइकॉन पे टैप करने के बाद जितना भी आपका मोबाइल फ़ोन में एप्लीकेशन हाइड सपोर्टेड है वो सारा एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाएगा। आप जिस एप्लीकेशन को यहाँ पे हाइड करना चाहते हो उस एप्लीकेशन को यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए एंड कंफर्म पे टैप करेंगे तो वो एप्लीकेशन यहाँ पे हाइड हो जाएगा। बैक आकर आप यहाँ पे व्हाट्सअप ढूंढेंगे तो यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो इसको फिर से अनहाइड करने के लिए सिंपल प्रोसेस है, फिर से पिंच करना है, डेस्कटॉप सेटिंग पे जाना है, हाइड ऐप्स पे टैप कीजिए एंड यहाँ पे आपने जो भी पिन सेट करके रखा था वो पिन यहाँ पे डाल दीजिए। यहाँ पे आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। हाइड ऐप्स पे टैप करने के बाद जो भी एप्लीकेशन आपने हाइड किया था उसके ऊपर लॉन्ग प्रेस कीजिए एंड यहाँ पे एक्सपोर्ट पे टैप करेंगे तो वो फिर से आपका अनहाइड हो जाएगा। एंड सेम प्रोसेस फॉलो करके यहाँ पे पिक्चर, वीडियो, रिकॉर्डिंग, डॉक्यूमेंट्स जो भी आप चाहते उसको आप हाइड करके गैलरी से छुपा पाएंगे, ठीक है। एंड फिर आपका मोबाइल फ़ोन में डायरेक्ट ओटीजी कनेक्शन नहीं लेता तो इसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग पे जाकर मोर कनेक्शन पे टैप कीजिए एंड यहाँ पे ओटीजी करके एक ऑप्शन आएगा, आप इसको ऑन कर दीजिएगा। एंड उसके बाद ही आप अपना मोबाइल फ़ोन में ओटीजी कनेक्शन के थ्रू कोई भी डिवाइस कनेक्ट करना चाहेंगे तो कनेक्ट हो पाएगा, ठीक है। एंड फिर दूसरा मोबाइल फ़ोन जैसे इस मोबाइल फ़ोन में भी आप यूट्यूब को एज ए एम पी थ्री यहाँ पे चला पाएंगे। इसके लिए आप यहाँ पे कोई भी यूट्यूब वीडियो को ओपन कीजिए, हल्का सा ऐसे साइड करके रखेंगे तो यहाँ पे एक पैनल ओपन हो जाएगा।
प्ले इन बैकग्राउंड का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर टैप करेंगे तो वीडियो बैकग्राउंड में प्ले होता रहेगा। डिस्प्ले लाइट यहाँ पे ऑफ हो जाएगा एंड आप उस वीडियो को एज ए एम पी थ्री यहाँ पे सुन पाएंगे। एंड जब भी आप अपना डिस्प्ले का लाइट यहाँ पे ओपन करेंगे तो वीडियो यहाँ पे बैकग्राउंड में प्ले होता रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से अपना मोबाइल फ़ोन में जो भी यूट्यूब वीडियो है उसको स्क्रीन लाइट ऑफ करके एज ए एम पी थ्री यहाँ पे चला पाएंगे। बैकग्राउंड में इसको प्ले नहीं कर पाएंगे, मतलब यूट्यूब ओपन करके बैकग्राउंड में आकर यहाँ पे कोई भी काम करेंगे तो यूट्यूब यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, लेकिन एज ए एम पी थ्री अपना यूट्यूब वीडियो को यहाँ पे प्ले करके सुन पाएंगे, मतलब लाइट ऑफ करके सुन पाएंगे, जिससे आपका बैटरी कंजप्शन कम हो जाएगा, आपका स्क्रीन के ऊपर हाथ लगकर वो वीडियो प्ले, दूसरा वीडियो प्ले नहीं होगा। एंड फ्रेंड, इस मोबाइल फ़ोन में गूगल ट्रांसलेट जैसे हाई ट्रांसलेट करके एक इनबिल्ट फीचर्स देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू अपना मोबाइल फ़ोन में आप किसी भी लैंग्वेज को किसी भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर पाएंगे। पहली बार करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा परमिशन इसको दे दीजिएगा, उसके बाद आप इस फीचर्स का यहाँ पे पूरा यूज़ में ले सकते हैं। इसके लिए आपको अलग से गूगल ट्रांसलेट यहाँ पे अपना मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एंड फ्रेंड, इस मोबाइल फ़ोन में एक बहुत ही बढ़िया कूल फीचर्स है, जिसके थ्रू आप जब भी व्हाट्सएप के थ्रू किसी को वीडियो कॉल या वॉइस कॉल करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू अपना वॉइस चेंज कर पाएंगे, वीडियो में फिल्टर लगा पाएंगे और भी तरह तरह चीज़ें कर पाएंगे। तो इसको ऑन करने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे सेटिंग पे जाना है, स्पेशल फीचर्स पे टैप कीजिए एंड सोशल टर्बो का जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप करके आप इसको स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे voice change, video beauty, pic mode, voice recording, sticker maker, ये सारा फीचर्स का मजा ले पाएंगे। एंड यहाँ पे जितना भी ऑप्शन है ये सब ऑप्शन के ऊपर टैप करके इसको ऑन कर दीजिए। एंड उसके बाद जब भी आप व्हाट्सएप में आकर किसी को भी वॉइस कॉल या वीडियो कॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया एंड इसके थ्रू आप अपना हिसाब से यहाँ पे जो साउंड है ये सब साउंड को चेंज कर पाएंगे, तो एक फनी मोमेंट क्रिएट कर पाएंगे। तो ये एक बढ़िया फीचर्स है जिसको अपना मोबाइल फ़ोन में ज़रूर यूज़ कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड, आप इस मोबाइल फ़ोन में इसका जो रैम है इसको आठ जी बी से बढ़ाकर सोलह जी बी कर पाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये एट प्लस फाइव सिलेक्टेड रहता है, तो उसके बाद आप इसको चेंज करके एट प्लस एट करके सोलह जी बी बना पाएंगे। इसके लिए आपको सिंपल से अपना मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पे जाना है, स्पेशल फीचर्स पे टैप करना है एंड मीम फ्यूजन का जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे सेट वर्चुअल रैम पे टैप कीजिए। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे फाइव जी बी सिलेक्टेड रहता है, आप इसको चेंज करके आठ जी बी कर दीजिए एंड मॉडिफाई एंड रिस्टार्ट करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन में आठ प्लस आठ सोलह जी बी बन जाएगा। ओके एंड फ्रेंड, इस मोबाइल फ़ोन में आपको मैनुअल एंड ऑटो दोनों कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर्स देखने को मिल जाता है। जब भी आपके पास कोई भी कॉल आएगा एंड उसका पिकअप करेंगे, यहाँ पे एक स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके एक ऑप्शन विजिबल हो जाएगा।
आप उसके ऊपर जब भी टैप करेंगे तो आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। एंड बाद में कॉल रिकॉर्डिंग देखने के लिए सिंपल सा जिसका कॉल रिकॉर्डिंग आपने किया, यहाँ पे जो आई आइकॉन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे कॉल रिकॉर्ड करके ऑप्शन दिखाई देता है। इसके ऊपर टैप करेंगे तो आप जो जो कॉल रिकॉर्डिंग किया वो सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। And auto call recording on करने के लिए आप सिंपल से यहाँ पे कॉल पे आइए, यहाँ पे सेटिंग का जो ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे इनेबल ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको ऑन कर दीजिए। इसके बाद जब भी आप किसी को भी कॉल करेंगे या किसी का भी कॉल रिसीव करेंगे तो ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग होता रहेगा। तो ये इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है, मैं पर्सनली इसको यूज़ नहीं करता हूँ, मैं मैनुअली कॉल रिकॉर्डिंग ही ज़्यादा पसंद करता हूँ, नहीं तो सबका कॉल रिकॉर्डिंग होके पूरा मेमोरी भर जाएगा आपका,
ठीक है। एंड फ्रेंड यहाँ पे कैमरे के कैमरा में आकर भी आपको यहाँ पे बहुत सारा न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है। लाइक यहाँ पे एआई कैमरा को यहाँ पे स्क्रॉल करके ऊपर करेगा तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये एआर सूट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे आप ये सारा चीज़ को जो एनिमेटेड फेस है इसको यूज़ करके आप अपना पिक्चर उठा पाएंगे। यहाँ पे बहुत सारा फिल्टर आप लगा पाएंगे अपना पिक्चर में। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको डुअल वीडियो का भी फीचर्स देखने को मिल जाता है। आप एट ए टाइम अपना front camera and back camera दोनों को यूज़ करके यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसको छोड़कर यहाँ पे फिल्म का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से वीडियो के अंदर बहुत सारा फीचर्स है, इसके ऊपर बात करने जाऊंगा तो एक पूरा वीडियो बन जाएगा। बाद में कभी एक वीडियो में लेकर आऊँगा सिर्फ इसका जो कैमरा फीचर्स है इसके ऊपर। ओके,
तो यही सारा फीचर्स आपको इस मोबाइल फ़ोन में देखने को मिल जाता है। अभी भी कोई भी क्वेश्चन तो आप नीचे कमेंट कीजिए एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।